आज शुशान सिंग राजफूत की बहन प्रियंका के खिलाफ रिया चकरवर्ती का केस बॉंबे हाई कोट ने बरकरा रखा है इस फैसले पर रिया के वकील जो है सतिसमान सिंदे ने कहा है कि हम फैसले से सहमत हैं और ऐसा लगता है कि आखेकर रिया चकरवर्ती की न्याय और सत्त के लिए आवाज को सुना गया एसे ऐसे अजीव जीव रियक्शन्स आते हैं कौन सत्य है कौन जूट है और रिया चक्रवर्ति ने क्या किया है ये पूरी दुनिया जानते हैं पूरी दुनिया ने देखा है फिर भी आज बॉंबे हाइकोट ने उनका प्रियंका सिंग के खिलाफ जो भी था ये मामला उसको बरकरार रखा है हाई कोट ने उनकी दूसरी बहन मीतु शिंग के खिलाफ दर्ज एफ आयर खारिज किया लेकिन दूसरी बहन पिरियंका सिंग के खिलाफ आरोप को बरकरार रखा है शुशान की बहन के वकील ने कहा जो उनकी बहन के जो वकील है वो इससे कहे हैं कि सुप्रि चीदा फस्ता जा रहा है क्योंकि काफी ज्यादा ये अब गंभीरता की तरफ बढ़ गया क्योंकि रिया चेकरवर्ती के बारे में पूरी दुनिया को पता है कि उसने क्या किया है और उसके केस को बरकरार रख करके अब यह मामला ज्यादा बड़ा हो गया है और मामला तूल पकड़ेगा रिया की और से सुषांत की बहन प्रियंका सिंग के खिलाप मुंबई पूलिस में शिकायत देने के बाद पूलिस ने खुदकुशी के लिए उसका ने अमेंडमेंट्मेंट टू शुषाइट का केस दर्ज किया था और इसमें कई सारी धारी धारा लगाया गय यह फर्जी प्रिस्क्रिप्शन लिखवाने का रूप लगाया था और यह तरह तरह की बाते इसमें हो रही है लेकिन हम यह जानते हैं कि रियाद चक्रवर्ती खुदके बचाव के लिए तरह तरह के प्रपोगंडा करेंगी और उसी में इन्होंने फटा-फटा आपको या प्रपोगंडा करेंगे और इसमामले को खारिज करने के लिए जो भी हो सकता है वह करेंगे अब हमें आगे देखना है क्योंकि एक ऐसा मामला यह फस्ता हुआ नजर आ रहा है जिसमें अब काफी बड़ी पेचीत गया है और इसको हमें आगे बहुत ही इंकम भीरता से लेन होगा और हम सबकी इस पर निगाह बनी रहेगी और आगे जो भी अपडेट आएगा उस पर हम लोग लगतार बाचित करते रहेंगे जाहिंद